Good morning dear students In this video We will solve exercise number 2 Of chapter number 4 Chapter 4 के exercise 2 को इस video में हम लोग क्या करेंगे? Cover करेंगे So let us start this exercise Question number 1 Of this exercise is Fill in the blanks Fill in the blanks Blanks को क्या करना है? हम लोग को fill करना है Question number A Of question first is 185 multiply with 1 Then what will we get? देखिए 1 से किसी भी number को Multiply करते हैं तो और सेम नंबर क्या होता है? मिलता है इस तरह से 185 हो जाएगा उसी तरह से जैसे माली यहां पर Question इसका B दिया है समझ सकते हैं आप लो Space दिया है Into 1 दिया है Equal to 270 दिया है बात वही हुआ 270 यानि कि कुईसी भी number का Multiply हम 1 से करते हैं तो वही number मिलता है यानि कि यहां पर क्या हो जाएगा 270 हो जाएगा Very simple Okay Question number C देखिए 185 Okay Into 0 This equal to space देखिए किसी भी number का Multiply का जब 0 के साथ हम करते हैं तो finally हमारा product क्या आता है Question number G क्या है 138 multiply with 413 into 644 This equal to 138 into space यानि कि आपका empty box into 644 फुद्हान देजी यह दोनों यह left hand side है और यह क्या है राइट hand side है इस तरह का अगर कोई भी numbers दिये गए हो left hand side में भी right hand side में तो इसमें हम लोग क्या करते हैं left hand side को right hand side के equal करना होता है equal to equal to का sign है यह equal कब होगा यहाँ पे 138 है यहाँ भी 138 है यहाँ पे क्या है 644 है इधर भी 644 है और यहाँ पे 413 है left में यहाँ पे 413 नहीं है जो नहीं है उसको fill कर दीजे multiplication में इस तरह से जिसकी जरूरत होती है उसको fill कर देते है जिसका मतलब जिससे माल यह दोनों match कर गया right hand side में यह नहीं match कर रहा है तो इसको क्या कर यहाँ पे fill कर दीजे यह वो number हो जाएगा ठीक है अब हम लोग आते है question number 2 पे multiply the following in 3 different ways देखें यहाँ पे जैसे question दिया है question A 5 into 8 into 4 इसको 3 तरीकों से हमको क्या करना है multiplication करना है तीन तरीके से तीन तरीका वह क्या है जैसे माल लिजे starting में होले दोनों का इन दोनों का multiply कर लिजे first way यहाँ पे क्या हो जाएगा 5 into 8 इसको एक bracket में ले लिजे into 4 कर लिजे तो क्या हो जाएगा 5,8 जा 40 और into क्या हो जाएगा 4 अभी है नो इन दोनों को पहले हम grouping किये है अब यहाँ पे multiply करेंगे तो क्या होगा 4,4 जा 16 जीरो है तो जीरो लिखे दीजे 160 आपका answer आजाएगा यह first way था उसका बाद से second way second way में हम क्या करें अब इन दोनों की grouping कर दीजे यहनि कि 5 into 8 into 4 कर दीजे ठीक है this equal to यहाँ पे क्या हो जाएगा 5 into 8,4,32 ओके and this equal to 5,2010 0 carry 1 5,3,15,15 and 1 16 160 आगया उसके बाद से इसका third हम लोग way इसका apply करें यहाँ पे जिसे माल लिजे हैं यहाँ पे पहले दूसरे को हमने grouping किया था पहली बार फिर दूसरी बार दूसरे तिसरे को grouping किया था पहले और तिसरे को grouping कर दीजे तो क्या हो जाएगा 5 into 4 एक साथ ले लिजिए and into 8 को किनारे कर दीजिए तो क्या हो जाएगा 5,4 जा 20 into 8 this equal to 8 to 16 it means 116 यानि कि तीनों तरीके से हमारा answer कितना आया 160 आया तो multiplication में हम लोग क्या करें यह तीनों तरीके से हम लोगों ने solution किया हमारा answer कि आया 160 आया ऐसे other questions को हम क्या कर सकते हैं solve कर सकते हैं okay students अब हम लोग आते हैं question number third पे question number third क्या है find the product question number third is find the product using distributive property जिससे question A दिया है 5 plus 6 into 9 तो देखें distributive property क्या कहता है जब यह bracket क्या होता है break होता है यह 9 का multiplication हम क्या करते हैं पहले इसके साथ करते हैं फिर plus लगाते हैं फिर इसके साथ करते हैं कैसे करते हैं आईए देखा जाए 5 into क्या हो जाएगा 9 and plus उके उसके बाद से क्या हो जाएगा 5 into 9 plus 6 into 9 6 into 9 this equal to 5 9 जा 45 and plus 6 9 जा 54 this equal to इसको इसको हम एड करेंगे तो क्या हो जाएगा once वाला 5 है यहाँ भी 4 है 5 plus 4 क्या हो जाएगा 9 और यहाँ भी 4 plus 5 क्या हो जाएगा 9 it means 99 हमारा क्या हो जाएगा finally product हो जाएगा तो इस तरह से बीच में अगर minus दिया है तो यहाँ माइनस रखेंगे ठीके ना प्लस दिया है तो प्लस रखेंगे ऐसे हम लोग क्या करते हैं डिस्टुबिटी प्रापर्टी के एक्वाडिंग product find करते हैं okay students in the next video we will solve next exercise of this chapter okay thank you have a nice day